आज हम सबों के हाथ में मोबाइल पाया जाता है। बल्कि अगर देखा जाए तो मोबाइल एक प्रकार की नेसेसिटी है, एक प्रकार की हमारे रोज़मर्रा के जीवन की आवश्यकता बन गई है। पहले करीब दस साल पहले, पंद्रह साल पहले मोबाइल रखना मतलब बड़ी भारी बात थी। अरे साहब, उसके पास मोबाइल है, बहुत लोग मानते थे। आज चौकीदार के पास मोबाइल है, सब्जी बेचने वाले के पास मोबाइल है, मतलब हर एक व्यक्ति के पास मोबाइल है। और बहुत अच्छी बात है क्योंकि जो इन्वेंशन साइंस ने हमें दिया है, वैज्ञानिक जो इन्वेंशंस हुए हैं, उसमें मोबाइल बहुत इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है, क्योंकि बिना कहीं जाए के, बिना वायर के आप कहीं से भी किसी को भी कॉल कर सकते हैं और अपनी बात कह सकते हैं। नहीं तो उससे पहले क्या होता था, भाई फ़ोन लगाओ, फिर उसके बाद कनेक्शन लो, फिर उसके पास दस झंझट, ये चक्कर लगाओ, वो चक्कर लगाओ, तब जाकर के फ़ोन आता था, है। लेकिन अब क्या है, बस आप सिम लीजिए और आपका कनेक्शन हो गया फ़ोन, और आप कहीं भी किसी भी समय किसी भी वक्त आप फ़ोन कर सकते हैं। मोबाइल की ये खूबी है। मोबाइल ने कई लोगों की जान भी बचाई है। ये अगर हम इसका सदुपयोग करें तो इसके बहुत बहुत फ़ायदे हैं, बहुत फ़ायदे हैं। लेकिन मुझे दुख के साथ ये भी कहना पड़ता है कि मोबाइल ने कई लोगों की जान को भी तबाह कर दिया है, नष्ट कर दिया है। कई लोग मोबाइल के पीछे अपनी जान भी खो दी है और कईयों ने अपनी जो आत्मिकता है, अपना दिमाग है, गलत रीति से इस्तेमाल करके अपने दिमाग को भी भ्रष्ट कर दिया है। ये भी है, दोनों है। तो इसमें दो चीज़ें आपके सामने मैं रखना माँगता हूँ। क्या मोबाइल का हम सदुपयोग करते हैं या दुरुपयोग? अब आपके सामने ये जो चित्र लगा हुआ है, इसमें आप ध्यान से देखिए, मैंने लिखा है आप क्या देख रहे हैं, आप क्या देख रहे हैं मोबाइल में, पहला तो प्रश्न है। दूसरा, अगर आप ध्यान से देखें कि इस व्यक्ति के हाथ बंधे हुए हैं मोबाइल से, बंधे हुए का मतलब है कि वो मोबाइल छोड़ सकता भी नहीं, मतलब वो अगर छोड़ना भी मांगे तो छोड़ नहीं सकता, उसके हाथ बंधे हुए हैं। हर व्यक्ति जब भी आप कहीं भी जाएं, railway station, bus station, airport, बाजार, सब लोग अपने मोबाइल में बिजी हैं, बस देख रहे हैं। मतलब आप समझ लीजिए 45 डिग्री का, डिग्री का सिर मोबाइल के ऊपर रहता है और बस वो अपने उंगलियों से खेलते हैं या मैसेज इधर उधर भेजते हैं या देखते हैं, जो भी बात है।
आपने देखा होगा, मेरे साथ भी कई बार ऐसा हुआ, शायद आपके साथ भी होता है। मोबाइल एक बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन इसका दुरुपयोग भी बहुत खतरनाक हो गया है और हो सकता है यदि आप और हम इसमें सतर्कता ना बरतें। मेरे एक दोस्त की जान मोबाइल के पीछे ही हो गई। कारण ये था कि वो गाड़ी चला रहे थे बहुत स्पीड से और मोबाइल सामने रखा हुआ था कार के डैश पर, और हुआ ये कि किसी ने फ़ोन किया होगा। गाड़ी चलाते समय वो ढूंढ रहे थे कि मोबाइल कहाँ है और स्टीयरिंग व्हील उनका जो बैलेंस था वो बिगड़ गया और जाकर के पेड़ से टकरा गए और मर गए। ऐसे कई इंसिडेंट्स हैं, कई लोगों ने सेल्फी लेते हुए अपनी जान को खत्म कर दिया। जी हाँ, अगर हम सतर्कता न बरतें तो मोबाइल हमारे लिए शारीरिक, मानसिक, आत्मिक और सामाजिक मृत्यु ला सकता है, लाता भी है और ला रहा है। इसीलिए आज मैंने आपके सामने इसी से संबंधित कुछ बातों को लाने के लिए रखा है कि हम जो अपने आप को विश्वासी कहते हैं, हमें सतर्कता बरतना है। और मेरा प्रश्न ये है, आप मोबाइल में क्या देख रहे हैं, क्या देखते हैं? मैं एक बार एक जगह से दूसरी जगह जा रहा था बस में, और बीच रात को बस रुकी चाय पानी के लिए, तो मैं भी अपने आधे नींद में था। भाई सब लोग उतर रहे थे तो मैं भी उतर गया और सब लोग चाय पीने इधर उधर चले गए ढाबे में। दो तीन लड़के, करीब बारह तेरह साल के लड़के, ढाबे का जो चूल्हा होता ना, सिगड़ी बड़ी सी जहाँ वो खाना बनाते हैं, रात का समय था, बारह एक बजे की रात की बात है। ये दो तीन लड़के जो थे खूब नंगे नंगे चित्र, अश्लील चित्रों को देख करके, लड़कियों के अश्लील चित्रों को देख करके खूब मजा ले रहा था। ऐसा लग रहा था बड़ा मजा आ रहा था उनको। अब देखिए, यही जो टीनेजर है बारह तेरह साल के, हमारे देश के एक नागरिक बनेंगे, नागरिक हैं, लेकिन आगे चल करके क्या करेंगे, उनका दिमाग क्या होगा, कहाँ जाएँगे, कोई है उनको सिखाने के लिए? मेरे प्रिय भाई बहनों, आप जो अपने आप को मसीही कहते हैं और आशा है कि आप प्रभु में विश्वास करते हैं, आपके पास मोबाइल है, बहुत अच्छी बात है। आ, मेरे पास भी मोबाइल है, कईयों के पास दो तीन मोबाइल है। और आजकल तो मोबाइल का ऐसा बोलबाला है कि हर चार पाँच महीने में एक नए प्रकार का मोबाइल आता है और इच्छा होती है कि भाई इसमें ज़्यादा फीचर है, ये वाला लेना चाहिए। और पुराना मोबाइल तो अरे वो तो पुराना हो गया है ना। तो हम देखते हैं मेरे प्रियो, कि ये लालच का कारण बनता है मोबाइल, ठीक है। लेकिन जो मेन बात मैं आपके सामने रखना माँगता हूँ वो है, ज़्यादातर हमारे कई लोग, कई हमारे विश्वासी भाई बहन, मुझे दुख के साथ कहना पड़ता है कि अश्लील चित्रों को, अश्लील मूवीज को, अश्लील कार्टून जो उसमें आता है, जोक्स, इस प्रकार की चीज़ों को देखते हैं। क्योंकि अब बड़ा आसान है, आप जस्ट अपने अपने मोबाइल को चार्ज कर लिए और जितना नेट आपको इस्तेमाल करना है करिए। आजकल इंटरनेट जो है एक बड़ा भारी माध्यम हो गया। अब इंटरनेट अपने आप में ख़राब नहीं है, इंटरनेट बहुत अच्छी बात है, उससे आप आ, कई बातें सीख सकते हैं, ज्ञान की बातें हैं, आत्मिक बातें हैं, कई अच्छे अच्छे उपदेश आप सुन सकते हैं, अपने फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, एस्ट्रोनॉमी की, जो भी सब्जेक्ट है, मैथमेटिक्स, मतलब आप आपका मोबाइल एक प्रकार का खिड़की है ज्ञान के लिए, लेकिन साथ ही साथ ये एक गड्ढा भी है, एक खाई भी है। खाई क्यों है? क्योंकि बहुत आसानी से ज्ञान की बातों को छोड़ करके सेक्स की बातों पर लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं, यौन कैसे करते हैं। और कभी-कभी आपने देखा होगा कि लिखा रहता है सिर्फ वयस्कों के लिए 18 से ऊपर जो हैं वही देखें। अरे साहब, कौन 18 से ऊपर? 12-12 साल के लड़के जब लड़के लड़कियां देखते हैं 18 साल, अरे इसमें तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ होगा, अरे बेडरूम सीन होगा, मज़ा आएगा देखने में। और वो कोई नहीं। ये देखिए शैतान कैसे हमारे जीवनों को, हमारे आँखों को पकड़ता है और आँखों के द्वारा हमारे दिमाग में बात पहुंचती है और फिर हम कल्पना करने लगते हैं और अपने दिमाग में अडल्टरी करने लगते हैं, व्यभिचार कर देते हैं। और कभी-कभी न सिर्फ अपने दिमाग में, कल्पनाओं में, एक्चुअली में लड़के लड़कियां आपस में शारीरिक संबंध बना करके अपने जीवन को नष्ट करते हैं। हाँ, थोड़े समय का मज़ा तो आता है, इसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन जिंदगी भर का, जिंदगी भर का कलंक छा जाता है। तो मैं आपको कुछ बातें बताना मांगता हूं जिससे कि हम विश्वासी अपने आप को इन चीज़ों से परे रखें और मोबाइल का सदुपयोग करना सीखें। ये एक दिन की बात नहीं है, ये हमें डिसिप्लिन की बात है, प्रैक्टिस करने की बात है, ठीक है। एक पद मैं आपके लिए पढ़ूंगा, पाया जाता है सभोपदेशक उसका पहला अध्याय और उसका आठ पद। यहाँ इस प्रकार से लिखा हुआ है कि हमारी जो आँखें हैं ना, वो कभी तृप्त नहीं होती है। हमारे कान कभी तृप्त नहीं होते हैं सुनते सुनते। ऐसी म्यूज़िक जो यौन को, हमारी वासनाओं को, हमारी लालसाओं को पेट्रोल के समान भड़काती है, आग लगाती है। जी हाँ, कान और आँख ये दो ऐसे अंग हैं जो मोबाइल हमारे को अपनी तरफ़ खींचती है, विशेष करके आँखें। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। सभोपदेशक उसका पहला अध्याय आठ पद। सब बातें परिश्रम से भरी हैं, मनुष्य इसका वर्णन नहीं कर सकता। ना तो आँखें देखने से तृप्त होती हैं और न कान सुनने से भरते हैं। जैसे बोलते हैं ना, टीवी में आता ये दिल मांगे मोर, ये आँखें मांगे मोर। क्योंकि मोबाइल दिन रात मोबाइल में देखते देखते अश्लील चित्रों को, यूट्यूब में शॉर्ट क्लिप्स जो होते हैं, यौन से संबंधित, सेक्स से संबंधित, बेडरूम सीन से संबंधित, और भी इस प्रकार की जो बातें हैं, वासनाओं से संबंधित, ये जवान के दिमाग को, जवान नहीं सभी लोग जो देखते हैं, मैं सिर्फ जवानों की बात नहीं कर रहा हूं, कोई भी हो, मैं बताना माँगता हूं तो बारह तेरह साल से, से लेकर के नब्बे साल तक का ये प्रॉब्लम, लेकिन जवानी में इसका ज्यादा प्रभाव, दुष्प्रभाव देखने को मिलता है। सो मेरे प्रियो, होशियार रहिए कि ये आँख मांगे मोर। जी हाँ, और मोबाइल आपने इसीलिए खरीदा क्या कि अपनी वासनाओं भरी आँखों से उन चित्रों को, उन नंगे चित्रों को, लड़के के चित्रों के, लड़कियों के चित्रों को, बिल्कुल एक्सप्लिसिट, और मोबाइल में तो सब अवेलेबल है, सब अवेलेबल, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आप जानते हैं इस बात को। और इसने हमारे पूरे मस्तिष्क को भ्रष्ट करके रखा हुआ है। मत्ती उसका पांचवा अध्याय, प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा? मत्ती उसका पांचवा अध्याय और उनतीस पद में बहुत इंटरेस्टिंग चीज लिखी है मेरे प्रियो। यदि तेरी दाहिनी आँख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर अपने पास से फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए। और यदि तेरा दायां हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसको काट कर अपने पास से फेंक दे, क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में ना डाला जाए। बहुत स्ट्रांग यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह कहते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है मेरे प्रियो, विशेष करके हमारे जवान भाई बहनों, वैसे तो सबके लिए है, लेकिन इस एज में जो 18 से और 30-40 जो एज है और ऊपर भी, या बाय the way जो पोर्नोग्राफी है, अश्लीलता की जो प्रॉब्लम है, समस्या है, मोबाइल में बड़े आसानी से मिलता है, वो सबों को छूता है। हाँ? और लिखा क्या है परमेश्वर के वचन में? हमें बहुत होशियार रहना है। लिखा हुआ है कि अपनी जवानी की अभिलाषा से भाग। दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय और 22 पद, बहुत अच्छा पद है हम सबों के लिए। जवानी की अभिलाषाओं से भाग, फ्ली द यूथफुल लस्ट, है? जवानी की अभिलाषाओं से भाग, और जो शुद्ध मन से प्रभु का नाम लेते हैं उनके साथ धार्मिकता और विश्वास और प्रेम और मेल मिलाप का पीछा कर। भाग इन अभिलाषाओं से, इस अश्लील चित्रों से, शैतानी म्यूजिक से, और पीछा किसका कर? विश्वास का पीछा कर, धार्मिकता का पीछा कर, प्रेम का पीछा कर, मेल मिलाप का पीछा कर। मेरे प्रियो, आज मैं आपको बड़े दिल से मैं आपके सामने ये बात आपके सामने रख रहा हूं कि मोबाइल हमारे लिए आशीष भी बन सकता है और एक प्रकार का कर्स भी बन सकता है, श्राप भी बन सकता है, और कईयों के लिए ये बन चुका है। आप अभी फिर भी आप अभी छोड़ सकते हैं इसी समय। हम्म, अच्छा है कि मोबाइल नहीं है। अगर आपके पास समस्या है इन अश्लील चित्रों को देखने की, विशेष करके कब देखते हैं? टॉयलेट में बैठ करके या अकेले रूम में जब कोई आसपास नहीं है तभी हम देखते हैं, या अपने दोस्तों के साथ जो इसी प्रकार के हरकतों में बड़ा मजा लेते हैं, खूब हंसते हैं, हैं? और अब आप सोचिए जो अपोजिट सेक्स लड़कियों के प्रति उनका क्या व्यवहार होगा। जब मन भ्रष्ट होता है ना, तो कुछ भी आ, करने के लिए लोग आ, एक दो बार नहीं सोचते हैं। और ये भ्रष्ट को करने वाला, मन को भ्रष्ट करने वाला क्या है? आपका मोबाइल यदि इसका सदुपयोग ना किया जाए तो इसमें आपको बहुत होशियारी से ध्यान देना है। यूट्यूब, ऐसे ऐसे यूट्यूब में वीडियोस हैं, व्हाट्सएप में आते रहते हैं, और कोई भेजता है आपको उल्टे सीधे चीजें, जोक्स, गंदी मजाक, कार्टून सेक्स, ये सब क्या है? ये गार्बेज है, जंगली पौधे हैं, ये जहर है जो आपके व्यक्तित्व को बिगाड़ सकता है। कई बार लोग इतने एडिक्ट हो गए मोबाइल के कि ये भी नहीं देखते कि बाजू में कौन बैठा है, सामने कौन बैठा है, माँ बाप बैठे हैं, भाई बहन बैठे हैं, लोग बैठे हैं, वो अपने मोबाइल में मस्त है, वो गेम खेल रहा है साहब या खेल रही है। मतलब सामाजिक दूरियां भी आ गई हैं मोबाइल के पीछे से।
मानसिकता तो खराब हो ही गई, आत्मिक रूप से गिर जाते हैं, सामाजिक भी हो गया, और कई लोग तो अपनी जान भी गंवा चुके हैं सेल्फी लेते हुए या और दूसरे कारणों से। मेरे प्रियो, एक समस्या है ये, आपको और मुझको इस पर ध्यान देना है। जी हाँ, तो ये तो हुई प्रश्न ये उठता है, जब भी आप मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, प्रश्न में आप पूछिए, मैं क्या देख रही हूं, मैं क्या देख रहा हूं? अगर जवाब आता है कि अच्छी बातें और पवित्र बातें हैं, वाह वाह। मोबाइल से आप बहुत अच्छे मैसेजेस सुन सकते हैं, परमेश्वर का वचन। मैंने अपने पूरे मोबाइल में परमेश्वर का वचन भर के रखा हुआ है। कई ऐसे ऐसे अच्छे उपदेशक हैं, उनके आ, उनके जो आ, जो पॉडकास्ट हैं जो आते हैं रेडियो में, वो भी मैंने उसमें भर के रखा हुआ ताकि मैं रात में उसको सुन सकूं, है ना। तो ये आप सदुपयोग कर सकते हैं मोबाइल के। जब भी टाइम मिलता है, अगर किसी को आ, प्रार्थना की जरूरत है, मोबाइल से इस्तेमाल करिए। अगर आप नहीं जा सकते हैं, मोबाइल इस्तेमाल करिए। हम्म, और आ, हमारे एक भाई हैं, आ, हमारे चर्च में आते हैं, और आ, वो क्या करते हैं, वो आ, उनके पास आंखें नहीं है, वो देख नहीं सकते हैं, लेकिन आत्मिक रीति से साहब वो हमसे भी बढ़ चढ़ के हैं। वो क्या करते हैं, अपने मोबाइल से कम से कम रोज वो 22 लोगों के साथ प्रार्थना करते हैं। ये मेरे लिए बड़े आ, एक चुनौती का कारण है। जी हाँ, क्या अच्छी बात है। मोबाइल है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसका हमें सदुपयोग करना है, है? अगर हमें नॉलेज गेन करना है तो आप अच्छी तरह से नॉलेज गेन कर सकते हैं, और अगर आपको आत्मिकता में बढ़ना है, या मतलब ये चीज़ें हैं जो हम देख सकते हैं, अपने ज्ञान को और आत्मिक ज्ञान को भी बढ़ा सकते हैं, है ना, इसके बजाय कि उल्टी सीधी चीज़ों को देखें। तो पहली बात, इसको रोकने के लिए आपको क्या करना है, प्रार्थना करें। जैसे ही कुछ अश्लील पिक्चर आपके सामने आता, आपने शायद चाहते नहीं होंगे, लेकिन वो आपके सामने बार-बार आ रहा है कि देखो ये बहुत अच्छी यहाँ पर ये अश्लील वाला नंगा चित्र है, अधनंगा, अगर और देखना है तो ये वाला क्लिक करिए। एकदम से आप मन में प्रार्थना करिए, आत्मा में प्रार्थना करिए, प्रभु मुझे बचा, ये मुझे अट्रैक्ट कर रहा है, और एकदम से उसको कैंसिल कर दीजिए या ऑफ कर दीजिए, जो भी है, एकदम से यीशु मसीह के नाम में मैं इसको ऑफ करता हूं। हाँ, तभी तो आप इसमें विजय प्राप्त करेंगे। एक और चीज आप कर सकते हैं, जैसे कि मरकुस और उसका 9 और 29 में क्या लिखा हुआ मैं आपके लिए पढ़ दूं। मरकुस उसका 9 और 29 में लिखा हुआ है कि उसने कहा यह जाति बिना प्रार्थना और किसी और किसी उपाय से निकल नहीं सकता। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कुछ दुष्ट आत्माओं को निकल, निकलवाना था और जो चेले थे वो नहीं कर पाए, लेकिन यीशु मसीह ने कर दिया। फिर उसने कहा, कुछ ऐसी चीजें हैं जो प्रार्थना के द्वारा ही हो सकती हैं। अगर आप एडिक्टेड हैं, यदि आपको लत पड़ गई ऐसे अश्लील चित्रों चित्रों को देखने के लिए, अश्लील वीडियो को देखने के लिए, अश्लील गानों को सुनने के लिए, तो आप फास्ट करिए, हैं, आप फास्ट करिए और फास्ट करके आप प्रार्थना करिए। जी हाँ, खाना ना खाइए आप एक दिन, हफ्ते में एक दिन, हम्म, उपवास रखिए और उपवास के साथ प्रार्थना करिए कि प्रभु ये मेरे जीवन में बहुत जोर से आया हुआ है, इसको मैं निकाल नहीं पा रही हूँ, उसको मैं निकाल नहीं पा रहा हूँ, मुझे बहुत इच्छा होती है देखने की या अश्लील चित्रों को, मैं इसमें फंस चुकी हूँ, फंस चुका। आप फास्ट करिए, हम्म, उपवास करके प्रार्थना करिए, हफ्ते में एक बार, हफ्ते में दो बार, या दो हफ्ते में एक बार। ये आपके ऊपर है कि आपकी शारीरिक दशा कैसी है। यदि आप फास्ट कर सकते हैं तो ज़रूर करिए और यीशु मसीह से प्रार्थना करिए कि आपको इस फंदे में से निकाले। परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर हर एक को जो अगर चाहता है तो हर एक को वो उनके फंदों से वो निकाल सकता है। तो जब भी आपको ये अश्लील चित्र आते हैं, पहली बात अगर दिमाग में ऐसी बात आती है कि यार वो वाला देखना चाहिए वीडियो, कोई अगर आप बताए आपको अरे मालूम वो बहुत अच्छा वीडियो तुम देखो तो मजा आएगा, एकदम से आप प्रार्थना करिए, प्रभु ये तेरी ओर से नहीं है, मैं इसको यीशु मसीह के नाम से निकालता हूँ। आप करिए, अगर आप करना मांगते तो कर सकते हैं, यदि नहीं करना मांगते साहब तो फिर तो ये आप ही के ऊपर है, है ना। तो इस बात का आप ध्यान दीजिए। मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा परमेश्वर के वचन से पढ़ूंगा। अगर आप इसमें फंस गए हैं तो भजन संहिता इक्यावन बहुत इसमें आपके लिए काम देगा। सुनिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है। दाऊद के समान वह पश्चाताप करता है अपने इन अश्लील चित्रों को देखने के द्वारा आपका मन जो खराब है उस पश्चाताप करिए, मन फिराइए, परमेश्वर आपको क्षमा करेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। परमेश्वर आपकी अगुवाई करेगा, लेकिन आपको इसमें प्रभु से एक पश्चाताप की प्रार्थना करनी है, जो भजन संहिता इक्यावन में, हे परमेश्वर अपनी करुणा के अनुसार मुझ पर अनुग्रह कर, अपनी बड़ी दया के अनुसार मेरे अपराधों को मिटा दे, मुझे भली भांति धोकर मेरे अधर्म को दूर कर और मेरा पाप छुड़ाकर मुझे शुद्ध कर। और मेरा पाप तो मेरी दृष्टि में निरंतर रहता है, मैंने केवल तेरे विरोधी पाप किया है जो तेरी दृष्टि में बुरा है। और फिर उसके बाद लिखा हुआ है कि आ, परमेश्वर के वचन में कि मेरे अंदर तू क्या कर, शुद्ध मन उत्पन्न कर, पवित्र मन उत्पन्न कर। अश्लील चित्र देखने वाले मन नहीं, अश्लील गानों को सुनने वाले मन नहीं, परमेश्वर की पवित्र आत्मा से संबंधित चीजों को देखने में, सुनने में और इस मोबाइल को इस्तेमाल करने में तू मेरी अगुवाई कर। हे मेरे परमेश्वर, मेरे अंदर शुद्ध मन उत्पन्न कर और मेरे भीतर स्थिर आत्मा नए सिरे से उत्पन्न कर। सो मेरे प्रियो, अगली बार जब आप मोबाइल उठाते हैं, आपके हाथ ना बंधे रहें, आप उसको छोड़ सकते हैं। आप अपने मोबाइल में बाइबल की चीजें भर सकते हैं। आ, सुनने वाला एम पी थ्री फॉर्मेट में भी बाइबल है और वैसे बाइबल पढ़ सकते हैं और भी कई चीज़ें अच्छी अच्छी बाइबल नहीं और दूसरे ज्ञान की बातें भी आप उसमें डाल सकते हैं। परमेश्वर का वचन सुन सकते हैं, आपकी आत्मिक जागृति आएगी। इसके बजाय गलत शलत उल्टे सीधे आ, और बिल्कुल गार्बेज वालों को चीज़ों को ना देखे। अगली बार जब फोन उठाए तो ये प्रश्न पूछे, मैं क्या देख रही हूँ, मैं क्या देख रहा हूँ, क्या इससे मेरी आत्मिक उन्नति होगी?